हमेशा खुश हो, खुशी बढ़ती जाएगी। इसको सिर्फ यहाँ पर क्या बोलना है वो सिखाना होता है। तो पहला संकल्प, मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ। दूसरा संकल्प, मैं हमेशा खुश हूँ। अभी तक हमने इसको क्या सिखा दिया था? खुशी चाहिए। और फिर ये सिखा दिया था कि खुशी किस में मिलेगी? चीज़ों में मिलेगी। तो हम चीज़ें ही खरीदते रह गए ताकि चीज़ें आएंगी तो खुशी आएगी। चीज़ों से सामान जो हम खरीदते हैं उससे हमें आराम मिलता है। अभी देखो, मैं इतने बड़े सोफे पर बैठी हूँ, वो छोटे सोफे पर बैठे हैं, वो कुर्सी पर बैठे हैं, आप नीचे बैठे हो। तो क्या इसका मतलब ये है कि जो चौकड़ी मार के नीचे बैठा है वो कुर्सी पर बैठने वाले से ज़्यादा खुश है? है नहीं। कम खुश है? नहीं। आराम कुर्सी पर ज़्यादा है। शरीर का आराम कुर्सी पर ज़्यादा हो सकता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मन की खुशी कुर्सी पर ज़्यादा होने वाली है। लेकिन हमने ये सोचा हम ये खरीद लेंगे, ये खरीद लेंगे, ये खरीद लेंगे, ये आ जाएगा तो हमारी खुशी बढ़ती जाएगी। और जिनके पास हमारे से ज़्यादा था हमें ईर्ष्या होने लग गई कि इनके पास सब कुछ है, हमें नहीं है। और ईर्ष्या करके हमारी खुशी क्या होती गई? घटती गई। चीज़ों से आराम मिलता है, चीज़ों से खुशी नहीं मिलती है। चीज़ों से, साधनों से सिर्फ आराम मिलता है। खुशी तो हमारी मन की स्थिति है। तो हमें रोज़ कहना है, मैं हमेशा खुश हूँ। सिर्फ खुश हूँ नहीं, मैं हमेशा खुश हूँ। बोलिए अब एक बार। आप रोज़ बोल सकते हो इस बात को एक बार। पहली लाइन क्या थी? मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ। शक्तिशाली बोलते ही क्या हुआ? हमने अपने आप को याद दिला दिया कि रिमोट कंट्रोल किसके हाथ में? हमारे हाथ में है। हमने अपने आप को याद दिला दिया कि परिस्थिति और लोगों का व्यवहार मुझे हिला नहीं सकता, रिमोट कंट्रोल मेरे हाथ में है, मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ। दूसरा, मैं हमेशा खुश हूँ। तीसरा, कोई भी परिस्थिति आ जाए मैं शांत हूँ। बोलिए, कोई भी परिस्थिति आ जाए मैं शांत हूँ। तीन संकल्प है। चौथा, परमात्मा हमेशा मेरे साथ है। बोलो, यहाँ बैठे सभी बहनें बोलो, भगवान हमेशा मेरे साथ है।
कौन कौन ये रोज बोलता है भगवान हमेशा मेरे साथ है? कभी कभी नहीं बोलना, कभी कभी नहीं बोलना है, रोज बोलना है और दिन में कई बार बोलना है। जैसा हम सोचेंगे, जैसा हम बोलेंगे, वो हमारे साथ होता जाएगा, हम वैसे बनते जाएँगे। अगर हमें याद रहे कि भगवान हमारे साथ है तो फिर डरने की, तो फिर फिर चिंता की क्या बात है। सोचो, अभी बाहर अगर हम सड़क पे जाएँ और एक छोटा सा बच्चा सड़क पार करने की कोशिश करता है तो उसको सड़क पार करते हुए बहुत डर लगता है। वो थोड़ा आगे जाता है, फिर पीछे आता है, फिर गाड़ी आती है, फिर पीछे जाता है, डर जाता है। लेकिन फिर वो अपने मम्मी पापा का हाथ पकड़ता है ऐसे, एक हाथ मम्मी का, एक हाथ पापा का, ऐसे पकड़ता है और फिर वो सड़क क्रॉस करते हैं। और वो बच्चा तो बीच में सिर्फ झूला ही झूलता रहता है, है ना? और झूला झूलते झूलते वो सड़क पार कर लेता है। उसको इतना मज़ा आता है, कहते चलो वापस करते वापस करते हैं, बहुत मज़ा आया ये करते हुए। क्योंकि अब वो सड़क अकेले नहीं पार कर रहा, अब वो मम्मी पापा का हाथ पकड़ के क्रॉस कर रहा है। वो मम्मी पापा कौन? भगवान का हाथ और साथ पकड़ के हमें सड़क क्रॉस करनी है। जीवन को अकेले नहीं क्रॉस करना है। अकेले क्रॉस करने से डर लगता है, चिंता लगती है, हम डर जाते हैं, इधर से ये गाड़ी आती है, उधर से ये बात आती है, इधर से ये बात आती है। अकेले हैं, अकेले महसूस करते हैं तो हर बात डराती है। अगर रोज़ अपने आप को याद दिलाएँगे, भगवान मेरे साथ है, भगवान के हाथ है, मेरे पर उसकी दुआओं का हाथ हमेशा है, मैं हमेशा उसकी शक्तियों में सुरक्षित हूँ। सोचते जाएँगे, बोलते जाएँगे, वैसा बनते जाएँगे। पांचवा संकल्प, मेरा शरीर हमेशा स्वस्थ है। बोलिए, ये भी बोल सकते हैं हमेशा, मेरा शरीर हमेशा स्वस्थ है। हम वो बोलते नहीं, लेकिन कोई बीमारी आती है तो ये दर्द हो रहा है, वो दर्द हो रहा है, वो चार बार बोल देते हैं। कभी भी करके देखना, अगर बार बार बोला ना, बीमार हो, बीमार हो, बीमार हो, दर्द हो रहा है, दर्द हो रहा है, दर्द हो रहा है, थका हुआ हूँ, थका हुआ हूँ, थका हुआ हूँ, तो वो बीमारी और बढ़ती जाएगी, दर्द और बढ़ता जाएगा। संकल्प जो सोचेंगे वैसा होता जाएगा। तो बीमार हो नहीं बोलना, हमेशा क्या बोलना, मैं कैसा हूँ, मैं स्वस्थ हूँ। अगर थोड़ी भी तबीयत ठीक ना हो ना और कोई आकर पूछे कैसे हो, बोलो बिल्कुल परफेक्ट, स्वस्थ स्वस्थ, हेल्दी हेल्दी, परफेक्ट परफेक्ट। कभी नहीं बोलना मैं बीमार हूँ।
इलाज करवाना है, लेकिन ये सोचना और बोलना नहीं है मैं बीमार हूँ, मैं बीमार हूँ। तो रोज़ अपने आप को आशीर्वाद देना है, मेरा शरीर स्वस्थ है। पांचवा संकल्प, मेरे सारे रिश्ते बहुत प्यारे हैं, मेरी सबके साथ बहुत अच्छी बनती है। रोज़ बोलना है, मेरे रिश्ते बहुत प्यारे हैं, मेरी सबके साथ बहुत अच्छी बनती है। और छठा संकल्प, मेरा घर स्वर्ग है। बोलो, मेरा घर स्वर्ग है। रोज आशीर्वाद दो अपने घर को, मेरा घर स्वर्ग है, मेरा घर स्वर्ग है, मेरा घर स्वर्ग है। तो कुछ घर में ऊपर नीचे भी होगा ना, वो भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि इतना अच्छा उस घर को रोज आशीर्वाद देंगे, मेरा घर स्वर्ग है। तो कितने संकल्प बने, याद हो गए सारे संकल्प? एक बार फिर से बोलते हैं, मैं कौन सी आत्मा हूँ? मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ। दूसरा, मैं हमेशा, मैं हमेशा खुश हूँ, चाहे कोई भी परिस्थिति आ जाए, मैं शांत हूँ, मैं शांत हूँ। मेरा शरीर, बोलिए, आपने बोलना है, मेरा शरीर स्वस्थ है, मेरे रिश्ते बहुत प्यारे हैं और मेरा घर स्वर्ग है। कौन कौन ये चार छह बातें याद हो गई सबको? याद हो गई? हाथ उठाओ बहनें, याद हो गई बात? पहली वाली, पहली लाइन क्या थी? मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ। दूसरी क्या थी? मैं हमेशा खुश हूँ। तीसरा, हर परिस्थिति में मैं शांत हूँ। मेरे साथ कौन है? परमात्मा मेरे साथ है, उसकी दुआएं मेरी सुरक्षा है। शरीर मेरा कैसे है? स्वस्थ है। परिवार और रिश्ते कैसे हैं? बहुत प्यारे हैं। और घर कैसा है? स्वर्ग है। अब एक महीने के लिए ये करेंगे, ठीक है? एक महीने के लिए क्या करना है? सुबह उठते ही, उठते ही जैसे ही आंख खुली, दो मिनट उधर ही बैठ जाना और सुबह उठते ही पहले ये छह संकल्प बोल दो अच्छे से। कर सकते हैं? सुबह उठते ही छह संकल्प बोल सकते हैं? हाँ, सुबह उठते ही ये छह संकल्प बोल दो। फिर दिन में हर दो तीन घंटे के बाद जब याद आ जाए, काम करते हुए भी अंदर ये संकल्प बोल दो। जब खाना बना रहे होंगे, खाना बनाते हैं ना हम, खाना बनाते हैं, खाना बनाते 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 बनाते, रोटी बना रहे हैं, सब्जी बना रहे हैं, दाल बना रहे हैं, बनाते बनाते ये संकल्प उसमें डालते जाओ।
शांत हो, खुश हो, शक्तिशाली हो, भगवान साथ है, ये सारी चीज़ें जैसे हम नमक डालते हैं, मिर्ची डालते हैं, हल्दी डालते हैं, हम ये वाली चीज़ें भी डालते जाएं। मैं शांत हूँ, खुश हूँ, शक्तिशाली हूँ, परमात्मा मेरे साथ है, मेरा शरीर स्वस्थ है, घर स्वर्ग है। अगर खाना बनाते बनाते ये डाल दिया ना खाने में, एक महीने के अंदर घर बदल जाएगा। एक।